ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, भारतीय सिनेमा के इतिहास की अब तक की सबसे बड़ी फिल्म गदर एक प्रेम कथा 2001 में थिएटर में रिलीज हुई थी और उस समय उस फिल्म के लिए दर्शकों का जो प्रेम था, जो पागलपन था, जो क्रेज था, वैसा प्रेम, वैसा पागलपन दोबारा कभी किसी फिल्म के लिए नहीं देखा गया। इवन गदर से पहले भी किसी और फिल्म के लिए इस प्रकार का पागलपन या प्रेम आ, मुझे तो याद नहीं है। बस एक जय संतोषी माँ फिल्म के लिए, फिल्म के बारे में हम सुनते हैं कि उस समय थिएटर्स बिल्कुल मंदिर बन गए थे एक प्रकार से। पर इन दो फिल्मों को अगर हम छोड़ दें तो बाकी किसी फिल्म के बारे में मैंने किसी फिल्म को ऐसा प्रेम दर्शकों का मिला हो ये मेरे सुनने में तो नहीं आया है। और गदर के बाद गदर को जो प्रेम मिला था वैसा दोबारा कभी नहीं हुआ। ऐसा कहा जाता है कि पाँच करोड़ से अधिक टिकट्स बिके थे, हालांकि कुछ जगहों पर दस करोड़ का आंकड़ा भी पढ़ने में आता है। अब उस समय इतना कुछ प्रॉपर ट्रैक आज जैसा सिस्टम है, ऑनलाइन सब कुछ पता चल जाता है कितने टिकट सोल्ड हुए हैं वगैरह वगैरह। हालांकि इतना सब कुछ होते हुए भी जो <laughs> कलेक्शंस आते हैं उसमें कितनी धांधली होती है, किस प्रकार के अलग अलग आंकड़े आते हैं, किस प्रकार से बढ़ा चढ़ा कर कलेक्शंस को बताया जाता है। आज के समय सब कुछ ऑनलाइन होते हुए भी ये हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। तो सोचिए उस समय 2001 में तो ऐसा कोई सिस्टम नहीं था, तो क्या प्रेम रहा होगा, क्या क्रेज रहा होगा उस फिल्म का। और वो तो मैंने अपनी आंखों से देखा था। 2001 में मैंने गदर को थिएटर में ही देखा था। हमारे यहाँ पर सिंगल स्क्रीन थिएटर था छोटा सा, वहाँ मैं गया था। और भाई जो थिएटर में जो प्रेम, वो वो अलग ही लेवल का यार वो एक्सपीरियंस था। और दोबारा वैसा एक्सपीरियंस लेने का अवसर मुझे कल मिला। कल 9 जून को गदर एक प्रेम कथा के 4K remastered version को दोबारा से थिएटर में रिलीज़ किया गया है। मैंने कल रात का इसका शो देखा। मैं आज सुबह तुरंत वीडियो डालने वाला था पर थोड़ी सी देर हो गई, कोई बात नहीं। तो कल रात को जब मैं फिल्म को देखने के लिए गया, थिएटर भरा हुआ था। मतलब गदर एक प्रेम कथा कितनी बार देखी होगी हमने टीवी पर उसके बाद भी, पर फिर भी कल थिएटर में पूरा ऑडियंस खचाखच पूरी भरी हुई थी और <laughs> थिएटर में सीटियां तालियां बज रही थी एक एक डायलॉग के ऊपर तारा सिंह के। और मैं खुद भी जब फिल्म कल देख रहा था ना, पूरी फिल्म में तीन घंटे और बारह मिनट की फिल्म है, इतनी बड़ी फिल्म, पर मुझे बिल्कुल भी नहीं लगा कि भाई फिल्म बड़ी हो। रात को दस बजे का शो था, करीब सवा बजे, सवा या डेढ़ बजे बज गए थे लगभग। इतनी देर रात तक शो मैंने देखा, थिएटर पूरा भरा हुआ था इतनी रात का शो होते हुए भी, और तारा सिंह के डायलॉग्स पर सीटियाँ और तालियां बज रही थी। ऑडियंस बिल्कुल वो वो जैसे कोई नई फिल्म हम देख रहे हो ना, बिल्कुल वैसा ही एक्सपीरियंस था। और भाई जो सॉन्ग्स थे, क्या कुछ अलग ही फील हो रहा था यार। वो सारे इतने बड़े पर्दे पर वो जब सब गाने में दोबारा से सुन रहा था ना, उड़ जा काले कावा, घर आजा परदेसी, भाई एकदम से इमोशनल हो गया था मैं वो सब देखकर। सही मायने में टाइमलेस क्लासिक अगर किसी फिल्म को कहा जाना चाहिए ना, तो ये वो ये फिल्म है गदर एक प्रेम कथा। सही मायने में ये एक टाइमलेस क्लासिक है। दूसरी फिल्में, कई सारी दूसरी फिल्में हैं, ज़बरदस्ती कुछ लोगों को मीडिया मैनेजमेंट के द्वारा जो सुपरस्टार किंग वगैरह जो बनाकर रख दिया है <laughs> भाई ये उनकी कुछ फिल्में ज़बरदस्ती उनको टाइमलेस क्लासिक वगैरह कहा जाता है, पर सही मायने में ये है वो टाइमलेस क्लासिक जिसे जनता ने इस प्रकार का प्रेम दिया है। और मैं तो Gadar 2 देखने के लिए बहुत उत्सुक हूँ कि इस कहानी को अनिल शर्मा जी कैसे आगे लेकर के जाते हैं। हालांकि डर भी उतना ही है। पिछली बार भी मैंने Gadar 2 के टीज़र के बाद में जब रिलीज़ हुआ था दो वर्ष पहले, थोड़ी सी अपनी चिंता व्यक्त की थी कि भाई ये सही तरीके से बननी चाहिए यार ये फिल्म, बिल्कुल पिछला जो पार्ट है उसे उसके सीक्वल के रूप में एक न्याय मिलना चाहिए Gadar 2 को। और अभी जो टीज़र मैंने फिल्म के एंडिंग में देखा कल थिएटर में, लग रहा है कि हाँ फिल्म अच्छी होगी Gadar 2। <laughs> और मुझे इससे कोई प्रॉब्लम नहीं कि भाई ओवर the top action हो। और जो आ, सनी पाजी जब जोर से चिल्लाते हैं ना, वो उन पर सूट भी करता है। दूसरी कई सारी फिल्में मैंने देखी है, कई सारे एक्टर्स को ऐसे जोर से चिल्लाते हुए दिखाया जाता है, पर वो उन पर सूट नहीं करता। सनी पाजी के कैरेक्टर पर, उनकी पर्सनैलिटी पर वो बिल्कुल सूट करता है। कल मैंने जब थिएटर में देखा वो सारे दोबारा से, मुझे कहीं पर भी नहीं लगा कि भाई ये कोई टेक्निकली वेल मेड फिल्म नहीं थी या इसमें और थोड़ा बेटर होना चाहिए था, यहाँ पर थोड़ा और बेटर हो सकता था। नहीं भाई, <laughs> आज भी 2023 में भी 2001 की गदर एक प्रेम कथा फिल्म उतनी ही ज़्यादा बढ़िया मुझे लगी, उतना ही उसने मुझे एंटरटेन किया, उसी प्रकार से इमोशंस को छुआ। हैंडपंप उखाड़ने वाला जो सीन था वहाँ पर थिएटर में लिटरली लोग सब चीख रहे थे, जो कुछ भी डायलॉग्स थे। आशा करते हैं कि गदर का जो सेकंड पार्ट है वो भी इसी प्रकार से हमें उतना ही ज़्यादा पसंद आए, उतना ही वो बढ़िया हो। जो हमें टीज़र देखने को मिलता है, बहुत सारी बातें उससे हमें पता चल रही है। एक फीमेल कैरेक्टर की, एक महिला पात्र की आवाज़ बैकग्राउंड में हमें सुनाई दे रही है कि भाई पाकिस्तान का दामाद है, उसको वो तिलक लगाओ, नारियल वगैरह दो, स्वागत करो उसका, नहीं तो इस बार वो दहेज में लाहौर <laughs> लेकर के जाएगा। उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध के पहले का ये सीन समय फिल्म में दिखाया है। क्रश इंडिया मूवमेंट जो पाकिस्तान में चली थी, गज़वाए हिंद, वो तो अभी भी गज़वाए हिंद की बातें पाकिस्तानी वहाँ की सरकार के लोग टीवी चैनलों पर आकर गज़वाए हिंद की बातें करते हैं, अभी भी करते रहते हैं वो। तो उस समय क्रश इंडिया मूवमेंट हालांकि काफ़ी बड़ी एक मूवमेंट चली थी भारत को अंदर से अस्थिर करने के लिए, तोड़ने के लिए। और जो कुछ भी है, हम इतिहास ज़्यादा हमें डिटेल में क्रश इंडिया मूवमेंट के बारे में कभी किसी फिल्म के बारे में चर्चा होती नहीं है। हालांकि उन्नीस सौ इकहत्तर के समय पर कई सारी फिल्में बनी हुई है, चाहे वो राज़ी हो या रोमियो अकबर वॉल्टर भी एक फिल्म आई थी, और भी कुछ ऐसी उन्नीस सौ इकहत्तर के समय पर आधारित फिल्में आई हुई है, पर उनमें से किसी में क्रश इंडिया मूवमेंट का उल्लेख मैंने नहीं सुना। हाँ, उल्टा राजी जैसे फिल्म में तो पाकिस्तान को बड़ा ही मासूम और जैसे वो ही विक्टिम हो पाकिस्तान <laughs> इस प्रकार से राजी में प्रेजेंट। राजी तो एक महा वाहियात भयानक प्रोपेगेंडा फिल्म थी वो। पर चलिए Gadar के माध्यम से कम से कम ये इतिहास, ये सही इतिहास सामने आएगा, क्रश इंडिया मूवमेंट के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता चलेगा, और जो प्रोपेगेंडा फिल्में बनाने वाले जो फिल्म मेकर्स हैं वे दोबारा से हिम्मत ना कर पाए कोई प्रोपेगेंडा स्प्रेड करने की। ऐसा कुछ क्रेज, ऐसा कुछ धमाका हाँ, Gadar के सेकंड पार्ट को करना चाहिए। तो क्रश इंडिया मूवमेंट के बारे में पता चलता है, शुरुआत में जो डायलॉग सुनाई दिया, लाहौर भी लेकर के जाएगा, वो मैंने आपको बताया। दूसरा, तारा सिंह का जो कैरेक्टर है वो एक कब्र के सामने रोते हुए हमें दिखाई दे रहा है, जो मेरे अनुसार सकीना की ही कब्र होगी ऐसा लग रहा है। देखते हैं क्या वो फिल्म में दिखाएंगे। पर कुल मिलाकर बस Gadar 2 बढ़िया होनी चाहिए यार। जो कुछ भी हमारे एक्सपेक्टेशंस है, या क्रश इंडिया मूवमेंट हो या पाकिस्तान की जो असली मानसिकता है, वो सारी बातें सामने आनी चाहिए। मैंने कल जब Gadar का पहला पार्ट देखा तो शुरुआत में जिस प्रकार से पार्टीशन के इतिहास को, समय को उन्होंने दिखाया है, वो सच में उस समय के हिसाब से 2001 की दृष्टि से अगर हम देखें, हालांकि उस समय अटल जी की सरकार थी, उसी कारण से ये फिल्म बन भी पाई थी, आ, पर फिर भी बहुत बड़ी बात है जिस प्रकार से पार्टीशन का इतिहास उन्होंने सही तरीके से दिखाया कि कहाँ से वायलेंस शुरू हुआ, उस पर ये फिल्म बिल्कुल क्लियर रहती है। वहाँ पर कोई भी ज़बरदस्ती उन्होंने बैलेंस करने का प्रयास नहीं किया, क्लियरली फिल्म दिखाती है कहाँ से वायलेंस शुरू हुआ था। और शुरुआत में ये डायलॉग भी है फिल्म में कि जिन्होंने आग लगाई थी वो भी इन आग की लपटों से नहीं बच पाए। आशा करते हैं कि उसी प्रकार की जो कुछ भी क्लियरिटी है वो हमें Gadar 2 में भी देखने को मिले। बाकी दोस्तों आपके आ, कितने एक्सपेक्टेशंस है Gadar 2 से? क्या Gadar का पहला पार्ट, उसका 4K Remastered Version आप थिएटर में देखने के लिए जाने वाले हैं? मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। और हाँ, क्वालिटी काफ़ी इम्प्रूव बढ़िया लग रही थी 4K Remastered Version की। तो क्या आप इसका पहला पार्ट दोबारा देखने वाले हैं और Gadar 2 के लिए कितने आप उत्सुक हैं, मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।